Sunny Deol Tara Singh बनकर बॉक्स ऑफिस पर इस वक्त Gadar मचा रहे हैं। जी हां, बाईस साल के बाद जब सनी देओल Gadar टू के साथ लौटे हैं तो फैंस ने उन्हें दस गुना ज्यादा प्यार दिया है। इसी के साथ सनी देओल की एक्शन ड्रामा फिल्म ने बाहुबली टू और पठान जैसे फिल्मों को पछाड़ते हुए सबसे कम दिनों में अधिक कमाई करके एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। लेकिन हाल ही में सनी देओल का एक वीडियो इंटरनेट पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक्टर पब्लिक प्लेटफॉर्म पर फफक फफक कर रोते हुए नजर आए। दरअसल सनी देओल को इससे पहले भी Gadar टू को मिल रहे प्यार को देखते हुए कई बार इमोशनल हो चुके हैं, लेकिन इस बार वो खुद के आंसुओं को कंट्रोल नहीं कर सके। पैंसठ साल के बॉलीवुड स्टार यानी सनी देओल हाल ही में आपकी अदालत में बतौर गेस्ट बनकर पहुंचे हुए थे। सनी देओल फैंस से मिल रहे इस प्यार को देखने के बाद अपनी भावनाओं पर काबू नहीं कर सके, जिसकी वजह से वो रोने लग गए। शाहरुख खान की फिल्म jawan आज सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है। जी हां, एटली के निर्देशन में बनी इस एक्शन ड्रामा फिल्म में किंग खान के कई शेड्स देखने को मिल रहे हैं। एक्शन से भरपूर इस फिल्म में शाहरुख खान डबल रोल में नजर आ रहे हैं। उनके एक कैरेक्टर का नाम है विक्रम राठौर और दूसरे कैरेक्टर का नाम है आजाद। इन दोनों ही किरदारों में किंग खान ने कुछ इस कदर जान भरी है कि फैंस भी खुद को उनकी तारीफ करने से रोक नहीं सके। हालांकि विक्रम राठौर का नाम सुनते ही कुछ लोगों को राउडी राठौर के अक्षय कुमार की याद आ गई। जी हां, और देखते ही देखते सोशल मीडिया पर दोनों सुपरस्टार के फैंस के बीच ये जंग छिड़ गई कि असली विक्रम राठौर कौन है। शाहरुख खान की फिल्म jawan बड़े पर्दे पर रिलीज हो गई है। फिल्म ने अपने रिलीज के पहले दिन ही कई बड़े रिकॉर्ड को तोड़ दिया है और ये फिल्म ओपनिंग डे पर अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बन चुकी है। ऐसे में शाहरुख ने एक बार फिर ये साबित कर दिया है कि उन्हें आखिर बॉलीवुड का किंग क्यों कहा जाता है। ऐसे में अब माधुरी दीक्षित ने भी jawan फिल्म देखने के लिए अपनी उत्सुकता को जाहिर किया है। दरअसल माधुरी दीक्षित ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर jawan का ट्रेलर शेयर किया है। जी हाँ, और इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया है कि वो jawan को सिनेमा घर में देखने के लिए कितनी उत्साहित हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, माधुरी ने शाहरुख खान की भी जमकर तारीफें की हैं। अक्षय कुमार एक साल में लगभग चार से पांच फिल्मों में नजर आते हैं। एक साल एक्टर की दो फिल्में रिलीज होती हैं। इस साल भी ऐसा ही हुआ। इस साल दो फिल्में अक्षय कुमार की रिलीज हुई। ऐसे में एक फ्लॉप हुई तो दूसरी हिट हुई।
आज हम बात कर रहे हैं फिल्म सेल्फी और ओ my God to की। अब एक्टर अपनी तीसरी फिल्म लेकर हाजिर हो चुके हैं। जी हां, बुधवार को अक्की ने अपनी नई फिल्म मिशन रानीगंज का मोशन पोस्टर रिलीज कर दिया है और बताया था कि गुरुवार को टीजर भी रिलीज होगा। घंटों के इंतजार के बाद मिशन रानीगंज का टीजर रिलीज कर दिया गया और फैंस को मिशन रानीगंज का टीजर काफी ज्यादा पसंद आया। वैसे अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बगल में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करना ना भूलें ताकि हम कोई भी वीडियो को अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए।